दोस्तों, आज हम बनाएंगे मेथी का बहुत ही कुरकुरा, चटपटा व टेस्टी नाश्ता, जिसे बच्चे भी बहुत पसंद से खाएंगे। आप इन्हें ब्रेकफास्ट में सुबह शाम की चाय के साथ बना सकते हैं। ये खाने में बहुत मज़ेदार लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 200 ग्राम मेथी ली है। धुलने के बाद इनको बारीक काट लिया है। अभी हम इनको साइड में रख देते हैं। अब एक कच्चा आलू लेंगे। छिलने के बाद इनको हम कद्दूकस कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने छोटे छेद का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो इसे मीडियम वाली जाली से भी कर सकते हैं। अब इसी के साथ थोड़े से अदरक भी ग्रेट कर लेंगे। और देखिए, लगभग एक इंच अदरक को मैंने कद्दूकस कर ली है। इनको भी अभी एक तरफ रख देते हैं। अब एक बाउल में हम लेंगे आधा कप सूजी। आधा कप ही मैंने बेसन ली है। जितना सूजी है उतना ही हमें बेसन लेना है, यानी आधा कप सूजी और आधा कप बेसन मिलाकर एक कप हुआ। तो हमें इसमें दो कप पानी डालना है। इसके लिए कोई कप या कटोरी सेट कर लीजिएगा, उसी से सभी चीज़ों को नाप कर डालिएगा। तो अभी हमने एक कप पानी डाली है। पहले हम इनको अच्छे से मिला लेंगे जिससे कि इनमें गुठलियाँ ना रहें। और मिलाने के बाद देखिए इसमें कोई भी गुठली गांठें वगैरह नहीं है। तो अब हम इसमें एक कप पानी और डाल देंगे और इनको मिला लेंगे। और अब इसमें आलू और अदरक डाल देंगे जो हमने कद्दूकस करके रखी थी। साथ में एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, एक छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच हल्दी। बेसन गैस करता है तो आधा चम्मच हमने अजवाइन ली है, इसे हाथों से क्रश करके डालेंगे तो इनकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी। आधा चम्मच हम इसमें जीरा डालेंगे, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। आधा चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। आधी नींबू का रस निचोड़ लेंगे। नींबू की जगह आप अमचूर पाउडर भी ले सकते हैं। अब थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। और दोस्तों, अगर आपको इस नाश्ते को बिना मेथी का बनाना हो तो इसमें कुछ सब्जियां और पालक डालकर भी बना सकते हैं। सर्दियों में मेथी भर भर कर मिलता है, तो आज हम इस नाश्ते को मेथी से बना रहे हैं जिससे बच्चे भी बहुत आसानी से खा लेंगे। तो इनको हमने अच्छे से मिक्स कर ली है। अब गैस पर कढ़ाई रखेंगे। इसमें हम डालेंगे दो चम्मच तेल। तेल गरम हो जाने पर इसमें एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल डालेंगे और इनको अच्छे से चटकने देंगे। और जब ये चटक जाएं तो हम इसमें मेथी डाल देंगे।
और इनको एक से दो मिनट तक भून लेंगे। भून कर लेने से मेथी कड़वी नहीं लगती है और श्रिंक होकर इनकी क्वांटिटी कम हो जाती है, तो आप इसमें ज़्यादा मेथी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए दो मिनट हुए हैं, मेथी सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसमें ये घोल डाल देंगे। डालने से पहले एक बार इनको चला लीजिएगा क्योंकि ये बहुत जल्दी तली में बैठ जाते हैं। और अब गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे और इनको लगातार चलाते हुए पकाएंगे, जिससे कि इनमें गुठलियाँ ना पड़ें। और तब तक पकाएंगे जब तक कि ये डो जैसा ना हो जाए। और देखिए इनको पकने में दो से तीन मिनट का समय लगा है। ये डो जैसा हो गया है। तो अब गैस ऑफ कर देंगे और अब एक प्लेट या थाली लेंगे, इसे ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। थाली की जगह ट्रे या केक टिन भी ले सकते हैं। इनको मैंने चिकना कर ली है। अब हम इसमें ये डो डाल देंगे और इनको स्पेचुला की हेल्प से बराबर से फैला लेंगे। डो गरम रहे तभी इनको थाली में डाल दीजिएगा, तो ये बराबर से फैल जाएंगे और अच्छे से सेट हो जाएंगे। इस तरह से हमने इनको अच्छे से सेट कर ली है। अब हम इनको ठंडा कर लेंगे। आधे घंटे के लिए मैंने इनको फ्रिज में रख दी थी और ये अच्छे से ठंडे हो गए हैं। तो चलिए अब हम इनके पीसेज कट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसे बीच से दो भाग कर रहे हैं, उसके बाद हम इसके इस तरह से चार भाग और उसके बाद हम इसे इस तरह से काट कर आठ भाग कर लेंगे। और देखिए ये कितने क्लीन कटे हैं। आप चाहें तो इन्हें चौकोर पीसेज में भी काट सकते हैं। मैंने इनको ट्रायंगल शेप में इस तरह से काट लिया है। इस तरह से बनाकर आप इनको फ्रिज में दो से तीन दिन स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब आपको खाना हो तब आप इनको फ्राई करके खा सकते हैं। तो सारे पीसेस को मैंने निकाल ली है। अब चलिए इनको फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने पैन में दो टेबलस्पून तेल गरम कर ली है। इसमें हम ये एक एक करके पीसेस डाल देंगे जितना कि पैन में आ जाए। और जब ये एक तरफ से सीख जाए तो इनको हम दूसरी तरफ पलट लेंगे और दोनों तरफ से उलटते पलटते हुए इनको हम क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं, पर कम तेल में भी ये अच्छे से क्रिस्पी फ्राई हो जाते हैं। तो इस तरह से हम इनको पलटते हुए फ्राई करेंगे जिससे कि ये सभी तरफ से अच्छे से सिक जाएं। तो देखिए सभी तरफ से ये बढ़िया से क्रिस्पी फ्राई हो गए हैं। तो अब हम इनको निकाल लेंगे।
आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं हुए हैं और एकदम क्रिस्पी फ्राई हुए हैं। और दोस्तों, अगर आप बहुत कम तेल का खाना पसंद करते हो तो आप इसमें राई करी पत्ते का तड़का लगाकर भी खा सकते हैं। ये नाश्ता हेल्दी भी है और टेस्टी भी। बाहर से क्रिस्पी होते हैं और अंदर से सॉफ्ट। बनाना भी बहुत आसान है। तो दोस्तों ट्राई करिए और रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।